हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रेग्नेंट होने के लिए महिला के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स बढ़ाने के तरीके के बारे में। अब आप सोच रहे होंगे कि प्रेग्नेंट होने के लिए महिला के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का लेवल अच्छा होना क्यों ज़रूरी है, क्यों ये हार्मोन्स हमें बढ़ाना चाहिए। तो देखिए, अगर आपके शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स कम होगा ना, तो ये मान के चलो कि इससे मिसकैरेज होने का, इनफर्टिलिटी की प्रॉब्लम, यूट्राइन ब्लीडिंग की प्रॉब्लम और अनियमित माहवारी और स्पोर्टिंग और यौन इच्छा में कमी, इसके अलावा वजन बढ़ने की समस्या हो जाती है। तो महिला के शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का होना बहुत ज़रूरी है। अगर महिला चाहती है कि वो समय से प्रेग्नेंट हो जाएं तो उनको अपने शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का स्तर सही बना के रखना होगा। ऐसा नहीं है कि केवल महिला में यह हार्मोन्स होता है, जेंट्स में भी यह हार्मोन्स होता है। तो अब आप अपने शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स कैसे बढ़ा सकती हैं? दोस्तों देखिए, डॉक्टर नॉर्मली आपको बहुत सारी दवाओं से या फिर सिंथेटिक रूप से शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स को बढ़ाने के लिए कह सकते हैं, लेकिन इसकी वजह से महिलाओं में ब्रेस्ट कैंसर का खतरा बढ़ जाता है। तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो, तो मैं आपको कुछ प्राकृतिक तरीके बताऊंगी, कुछ नेचुरल तरीके बताऊंगी जिससे कि आप अपने शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स के लेवल को बढ़ा सकती हैं और बहुत जल्दी कंसीव कर सकती हैं। दोस्तों, महिलाओं के शरीर में एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन हार्मोन के बीच संतुलन रहता है, जिससे महिलाओं में फर्टिलिटी बनी रहती है। इन दोनों में से कोई एक हार्मोन्स अधिक हो जाए तो दूसरा अपने आप गिरने लग जाता है। सो फ्रेंड्स, जब आप कंसीव करना चाहती हैं तो ऐसे में आपको कोशिश करना है कि आप ऐसे कोई भी खाने पीने की चीज़ शामिल ना करें जिससे कि आपके शरीर में एस्ट्रोजन का लेवल बढ़े, क्योंकि एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ेगा तो नॉर्मल सी बात है प्रोजेस्टेरोन का लेवल डाउन हो जाएगा। तो आपको ऐसे में सोया से बने उत्पाद, गाजर, जैतून, छोले वगैरह को खाने पे ध्यान देना है, ठीक है। इसके अलावा जो आपको ध्यान रखना है वो रखना है तनाव का। बहुत सारी महिलाएं बहुत ज़्यादा तनाव लेती हैं, तो अगर आप चाहती हैं कि आप प्रेग्नेंट हो जाएं तो ऐसे में आपको तनाव से दूरी बना के रखना होगा, क्योंकि अगर आप टेंशन में रहती हैं, स्ट्रेस में रहती हैं, तो ऐसे में आपके शरीर में एड्रेनालाईन और कॉर्टिसोल हार्मोन्स रिलीज होते हैं और ये हार्मोन्स आपके शरीर में पर्याप्त मात्रा में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स नहीं बनने देते और आपको प्रजनन संबंधित प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी आप कैसे हैप्पी रहोगे इसके बारे में सोचिए और हैप्पी रहिए। इसके अलावा दोस्तों, आपको फैट लेना चाहिए। आपके शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स के लिए कोलेस्ट्रॉल का होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लगातार अच्छी मात्रा में फैट खाती हैं तो इससे फर्टिलाइजेशन के लिए सही मात्रा में हार्मोन्स का स्तर बना रहता है। आप मांस खा सकती हो, फैटी फिश खा सकती हो, नारियल का तेल ले सकती हो, यानी कि जिन चीज़ों में आपको अच्छी मात्रा में कोलेस्ट्रॉल मिल जाता है आप वो ले सकते हैं, यानी कि गुड कोलेस्ट्रॉल ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, आपको ऐसा खाना खाना चाहिए जिसमें कि आपको जिंक और मैग्नीशियम मिल जाए। शरीर में हार्मोन्स के लेवल को संतुलित रखने के लिए सबसे ज़रूरी होता है जिंक, और जिंक आपकी फर्टिलिटी में भी अहम भूमिका निभाता है। दोस्तों, जिंक आपके शरीर में F S H hormones release करता है, इससे आपको ओव्यूलेशन में मदद मिलती है। और आपको पता ही होगा कि प्रेगनेंसी के लिए महिला का ओव्यूलेशन होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो इसके लिए आप रेड मीट खा सकती हैं, सेल फिश खा सकती हैं, डार्क चॉकलेट वगैरह खा सकती हैं, इसमें आपको जिंक मिल जाता है, बाकी आप सर्च कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपको मैग्नीशियम भी लेना है, ये भी आपके शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स को बढ़ाने में मदद करता है। जैसे कि काले बीन्स हो गए, पालक, साबुत अनाज और सूखे मेवे में आपको कैल्शियम मिल जाता है। इसके अलावा आपको विटामिन सी और ई भी लेना चाहिए। दोस्तों, फर्टिलिटी लेवल बढ़ाने में विटामिन सी बहुत ही अहम भूमिका निभाता है, क्योंकि यह आपके ओव्यूलेशन में मदद करता है। तो आप चाहते हैं कि आपका अंडा ठीक से बने, समय पे आपके ओव्यूलेशन आए, तो इसके लिए आप विटामिन सी खाइए। तो विटामिन सी आपको ब्रोकली, नींबू, संतरा, हरी पत्तेदार सब्जियों में मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों विटामिन ई क्या करता है, यह अच्छी क्वालिटी के एग को बनाने में मदद करता है और प्रेग्नेंट होने की संभावना को बढ़ा देता है। तो आप विटामिन ई के लिए सूखे मेवे, सूरजमुखी के बीज, जैतून के तेल को अपने खाने में शामिल कर सकती हैं। बाकी दोस्तों देखिए, इसके अलावा यही है कि पूरी नींद लीजिए, अपने लाइफस्टाइल को अच्छा रखिए, अपने वजन को ठीक रखिए, खाने पीने पे ध्यान दीजिए और अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताइए। तो इससे आपके शरीर में प्रोजेस्टेरोन हार्मोन्स का लेवल बढ़ेगा और आपके conceive करने की क्षमता भी बढ़ेगी। तो आप ये कर सकती हैं। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you so much. नमस्ते, टेक केयर।